नमस्कार दोस्तों, आज वीडियो हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की हॉस्टल सुपरिटेंडेंट पोस्ट कोड सात सौ बानवे की यहाँ पे रोल नंबर लिस्ट के बारे में। तो आप सभी का एग्ज़ाम आठ नौ दिसंबर को है इवनिंग सेशन में, तो उसकी रोल नंबर लिस्ट आ गई है। साथ ही मैं आपको बता दें TGT non medic sorry non medical और जो कि एलटी का जो कि टैट होने वाला था एग्ज़ाम, उसे स्थगित कर दिया शिक्षा बोर्ड ने। साथ ही में अगर एक टैट पास कर दिया तो उम्र भर के लिए वो मान्य हो, इसके लिए हिमाचल कैबिनेट में एक प्रस्ताव जाएगा। तो आपको सिर्फ एक बार टैट पास करना होगा, उसके बाद आपका जो मार्क्स पूरी उम्र के लिए जो, जो कि यहाँ पे वैलिड किए जाएंगे। ऐसा ही प्रस्ताव एक जा रहा है, शिक्षा विभाग भेज रहा है, तो कैबिनेट में प्रस्तुत किया जाएगा। उसके बाद इसे मंजूरी मिलेगी या ना मिलेगी, कैबिनेट के बाद फिर ये में विधानसभा में जाएगा, तो उस पर वो डिपेंड रहेगा। तो आप सभी को बता दें, बट जो अभी यहाँ पे टैट तो कैंसिल कर दिया, बट यहाँ पे दूसरे एग्ज़ाम तो हो रहे हैं। देखिए टैट अगर नहीं होता तो काफ़ी सारे एग्जाम यहाँ पे स्टूडेंट डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे टीजीटी नॉन मेडिकल के लिए। तो क्योंकि टैट पा-, पास करना कंपलसरी जिन्होंने नहीं कराए यहाँ पे एग्ज़ाम क्वालिफाई करते तो उनके लिए दुख की बात है, क्योंकि अब टीजीटी का एग्ज़ाम तो इन्होंने कर लिया स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर की तरफ से, बट टैट कैंसिल कर दिया, ये अच्छी बात बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर करना था तो दोनों ही एग्ज़ाम यहाँ पे कैंसिल होने चाहिए थे, पोस्टपोन सॉरी पोस्टपोन्ड होने चाहिए थे। टीजीटी जो कि मैं का जो टैट है, जो कि सॉरी नॉन मेडिकल का जो टैट है और एलटी का, उसे भी पोस्टपोन कर दिया गया है, कैंसिल तो नहीं किया गया, आगे जाके कभी होगा। तो यहाँ पे देखिए रोल नंबर लिस्ट पे आते हैं, तो यहाँ पे सात सौ बानवे पोस्ट कोड की। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सुपरिटेंडेंट हॉस्टल सुपरिटेंडेंट का है, तो कितने स्टूडेंट को इसमें रोल नंबर मिला है, तो यहाँ पे एग्जाम सेंटर हमीरपुर में ये थर्टी टू पेजेस है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप नौ सौ दस स्टूडेंट को यहाँ पे रोल नंबर अलॉट हुआ है। अगर किसी ने एडमिट कार्ड डाउनलोड करें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। रोल नंबर लिस्ट को पूरी की पूरी आपको वहाँ पे ये मिल जाएगी। अगर किसी का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है तो वो भी यहाँ पे सर्च करके अपना नाम देख सकता है और उसको अपना आइडेंटिटी प्रूफ और एक फ़ोटो ले जाना, तो उसे एग्जाम में बैठने दिया जाएगा। तो नौ सौ दस स्टूडेंट को यहाँ पे रोल नंबर अलॉट हुए हैं। तो आपका एग्जाम मैं बता दूँ तो आपके एडमिट कार्ड भी आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो आठ दिसंबर को आपका एग्जाम है दो से चार बजे के बीच में और रिपोर्टिंग टाइम एक बजे। तो जितने स्टूडेंट यहाँ पे एडमिट किए गए, तो इतिहास की वीडियो वीडियो लाइक और शेयर मिलेगा। आज इतना ही, धन्यवाद।